tana bana में आपका स्वागत है अपूर्वानंद जी। करीब एक दशक पहले जब भारत भूषण अग्रवाल पुरस्कार मिला था अनुज लुगुन को, तब से वो एकदम से कविताओं की दुनिया में एक जाना पहचाना और स्वीकृत नाम बन गया।
नमस्कार।
और हम देख रहे हैं कि लगातार वो अपनी कविताओं से हमें चौंका रहे हैं, हमें आकर्षित कर रहे हैं। और इनका ये दूसरा कविता संग्रह है Pathalgadi, जो कि मुझे लगता है कि आदिवासी संसार को नए ढंग से हमारे लिए खोलता है। उनकी चिंताएं, उनके सरोकार, उनमें वो छवियां नहीं हैं जो आमतौर पर हमें दिखाई जाती हैं संग्रहालयों में या फिर आदिवासी मेलों में। आपकी टिप्पणी।
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और अनुज लुगुन का होना हिंदी कविता के लिए इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है कि उसके साथ एक ऐसा स्वर आता है जो आज तक विषय बना रहा है। अब वह स्वर है और वह सिर्फ अपने बारे में बात नहीं कर रहा है, वह दुनिया के बारे में, ब्रह्मांड के बारे में भी बात कर रहा है। तो अब तक आमतौर पे जैसा दार्शनिक कहते थे कि एक बड़ा समुदाय है जिसे आप कविता का या दर्शन का या चिंतन का विषय मानते हैं, लेकिन उनके लिए आप भी विषय हो सकते हैं और पूरी दुनिया विषय हो सकती है, ऐसा आप नहीं समझते। तो अनुज लुगुन का स्वर इसलिए महत्वपूर्ण है कि वो एक बिल्कुल अलग जीवन दृष्टि लेकर आते हैं और अब अनुज लुगुन के साथ ऐसे बहुत सारे कवि हिंदी कविता में सक्रिय हुए हैं, जिसे आप कह सकते हैं कि वे आदिवासी जीवन दृष्टि के साथ आ रहे हैं और सिर्फ जीवन दृष्टि नहीं बल्कि आदिवासी संवेदना को हिंदी कविता में या हिंदी साहित्य में वे अपने साथ लेकर आए हैं और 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 यह एक बहुत बड़ा योगदान है। इसलिए कि मैं ये मानता हूँ कि किसी भी कवि का या किसी भी साहित्यकार का एक काम यह होता है कि वह संवेदनाओं की नई संरचना गढ़े। तो यह तो उसका काम है ही, हर कवि का काम है, लेकिन एक पूरा संवेदना तंत्र है जिससे हम जैसे लोग अपरिचित रहे हैं कई कारणों से, और यह हमारा अभाव है। तो उस अभाव को दूर करने के लिए और स्वर पर, यानी स्वर को का दावा पेश करने के लिए अनुज लुगुन के इस संग्रह को भी पढ़ा जाना चाहिए। उनकी जो बाकी कविताएं, उन्होंने जैसा कहा है कि यह तीसरा संग्रह होता तो दूसरा संग्रह अब तक अप्रकाशित है, हम उसका भी इंतजार करेंगे। लेकिन इस संग्रह में बहुत सारी ऐसी कविताएं हैं जो जिन्हें आप राजनीतिक कह सकते हैं, जिन्हें आप दार्शनिक कह सकते हैं, जिन्हें आप सांस्कृतिक कह सकते हैं, और यह भी कह सकते हैं कि वे एक नई ब्रह्मांडीय दृष्टि, एक कॉस्मिक समझ आपके सामने प्रस्तुत करती हैं।
जी। जी। ये तमाम कविताएँ जो हैं वो केवल आदिवासियों की अस्मिता, उनके संघर्ष, उनके शोषण तक सीमित नहीं रह गई हैं। वो उनके बाहर की दुनिया, चाहे वो भीमा कोरेगांव हो, सहारनपुर हो, ये राष्ट्रवाद जो घृणा और हिंसा फैला रहा वो हो, वो तमाम तरह की चिंताएँ एक आदिवासी कवि में की सरोकारों में शामिल है। ये उनको और बड़ा कवि बनाती है।
बिल्कुल। यह बात मैंने शुरू में ही कही कि वह सिर्फ अपने बारे में बात नहीं कर रहे हैं। वो सिर्फ ये नहीं कह रहे हैं कि तुम मुझे देखो, बल्कि वे कहते हैं कि मैं जैसे तुम्हें देख रहा हूँ या दुनिया को देख रहा हूँ, उसको भी देखो, तो तुम मेरी निगाह को देखो। इसलिए आपने ठीक ही कहा कि उनका उनके उन, उनकी जो विषय वस्तु का जगत है वो बहुत ही विस्तृत है। आ, कुछ लोग उनको सामयिक कह सकते हैं, लेकिन वे प्रश्न ऐसे हैं जो सार्वभौमिक, जैसे और और बहुत गहराई में राजनीतिक हैं। इस इस संग्रह में अन्य कई कविताएँ हैं जो नागरिकता के द्वंद्व और नागरिकता की समस्या से जूझती हुई कविताएँ हैं। नागरिकता के सीमांत पर कौन लोग हैं, और यह आज 2021 में हमारे लिए महत्वपूर्ण है। लेकिन नागरिकता की ये जो पूरी अवधारणा आधुनिक समाज में विकसित हुई है, जिसमें मनुष्य को आप नागरिक के रूप में ही स्वीकार करते हैं, मनुष्य के रूप में स्वीकार नहीं करते हैं, उस उस तो ये यह सिर्फ समकालीन बहुत संकीर्ण अर्थ में नहीं है, बल्कि आधुनिक समय की मनुष्य को परिभाषित करने की जो विडंबना है और उसकी जो हिंसा है, उसको ये कविताएं सामने लाती हैं, खासकर नागरिकता से जुड़ी हुई कविताएं। और आपने भी, आपका भी ध्यान उन पर गया होगा। एक तो कविता ही है नागरिकता के सीमांतों पर खड़े लोग, प्रेम की नागरिकता, Pathalgadi को भी आप उस तरह पढ़ सकते हैं।
जी।
और और नागरिकता के सीमांतों पर खड़े लोग कविता को जब आप पढ़ते हैं, उसकी कुछ पंक्तियां मैं पढ़ना चाहूँगा।
जी।
नागरिकता के सीमांतों पर खड़े लोग संदिग्ध हो जाते हैं। वे बहुसंख्यक आबादी की पूंछ माने जाते हैं, जानवरों की तरह।
नागरिकता के सीमांत पर खड़े लोग कभी जम्मू के हो जाते हैं, कभी कश्मीर के, कभी पूर्वोत्तर के, तो कभी बस्तर के, सीरिया, फिलिस्तीन, म्यांमार, मैक्सिको, ग्वाटेमाला कहीं के भी हो सकते हैं। धीरे धीरे वे गुस्सैल हो जाते हैं, वे चिड़चिड़े हो जाते हैं, कभी कभी तो वे हथियार बंद भी हो जाते हैं। लेकिन इसको इसकी जो सबसे मार्मिक पंक्तियां हैं वो ये हैं, कभी कभी तो वे हथियार बंद हो जाते हैं, तब उन्हें और आसान हो जाता है नागरिकता के पायदान से धक्के दे देना। और उसके बाद की पंक्तियां, नागरिकता के सीमांत पर खड़े लोग आपकी तरह मुस्कुराते हुए आधार कार्ड नहीं दिखा सकते, राशन कार्ड लिए हुए भी उनका दिल धड़कता रहता है।
जी।
यह है।
बिल्कुल।
और इसको पढ़ते हुए और बाद में दूसरी कविता पढ़ते हुए आ, मुझे ये पंक्तियां इससे जुड़ी हुई दिखलाई पड़ी।
यहाँ पर अपूर्वानंद जी एक कविता का जिक्र, बल्कि Pathalgadi कविता की कुछ पंक्तियों का जिक्र मैं करना चाहता हूँ, जहाँ वो हिंदी के इलाके में भी अपनी जो पहचान है, अपना अपने जिस जिस पर आक्रमण हो रहा है उसकी बात करते हैं। अंतिम पंक्तियां, कितनी अजीब बात है, कितनी अजीब बात है कि हिंदी आदिवासियों की मातृभाषा नहीं है, ना ही वे पत्थर फेंकने का मुहावरा जानते हैं, वे तो सिर्फ पत्थर गाड़ना जानते हैं, फिर भी वे पत्थर फेंकने के दोषी माने गए। भाषा का ये फैर पुराना है, सरकार आदिवासियों की भाषा नहीं समझती है, वो उन पर अपनी भाषा थोपती है। आदिवासी पत्थर गड़ी करते हैं और सरकार को लगता है कि वो बगावत कर रहे हैं।
बिल्कुल, लेकिन इस कविता में एक सावधानी भी है और इसको मैं कवि की राजनीतिक सावधानी कहता हूँ कि पत्थर फेंकना और पत्थर गाड़ना, लेकिन पत्थर फेंकना भी कई बार ज़रूरी हो जाता है।
जी।
और कविता शुरू ही इस तरह होती है कि हिंदी में लोगों ने एक मुहावरा बनाया पत्थर फेंकना, हिंदी के एक कवि ने लिखा पत्थर फेंक रहा हूँ। लोगों ने एक फिलिस्तीनी बच्चे को टैंक के सामने खड़े होकर पत्थर फेंकते हुए देखा। यानी आप अस, आप अपनी असहमति जता सकते हैं या दमन तेज हो तो प्रतिरोध स्वाभाविक है। तो वे आमने सामने नहीं खड़ा कर रहे हैं। ये ठीक है कि चूंकि आप इस भाषा को नहीं जानते तो आप Pathalgadi को विद्रोह घोषित कर रहे हैं, लेकिन ये प्रश्न नहीं जानने का नहीं है। मैं ये मानता हूं कि सत्ता बहुत अच्छी तरह से उस भाषा को जानती है और उसे वह उसका अपराधीकरण करने का प्रयास करती है। यानी वह जानती है कि Pathalgadi क्या है, तो वह उसकी उस उसकी नाजानकारी नहीं है जिस वजह से वह ऐसा कर रही है, वो बिल्कुल जानते बूझते हुए ऐसा कर रही है। और इसलिए इस कविता को मैं समझदार राजनीतिक चेतना की कविता कहता हूँ।
जी।
लेकिन यह जो नागरिकता वाले प्रश्न पर हम लोग बात कर रहे थे और चाय बागान की अंग्रेज़ी मशीन, आपका ध्यान उस कविता पे गया होगा जो टी ट्राइब्स को लेकर है।
जी। बिल्कुल।
और पहली कविता से इन पंक्तियों को जोड़कर देखें कि यह अंग्रेज़ी मशीन आज भी गवाह है कि बागान में काम करने वालों को कहा गया टी ट्राइब, उन्हें खेतों को कोड़ने वाला, गाँवों को बसाने वाला कहा गया, लेकिन उन्हें नागरिकता के सीमांत पर धकेला गया।
जी। अपूर्वानंद जी, इनकी कविताओं में एक आक्रोश है, वो आदिवासी आक्रोश कहें या ये समय से पैदा हुआ गुस्सा कहें, और पूरी साहस के साथ और सरोकारों से जुड़कर वो सामने आता है। इस गुस्से को किस तरह से आप देखते हैं?
क्रोध क्रोध बहुत सृजनशील होता है और क्रोध होना चाहिए। जो लोग राग द्वेष से परे हो चुके हैं, क्रोध से परे हो चुके हैं, उनके मनुष्य होने में ही कई बार संदेह होता है कि उनको किसी बात पर क्रोध क्यों नहीं आता। तो इसलिए वह क्रोध और हिंदी कविता में तो वह क्रोध अनेक बार हमारे बड़े कवियों में व्यक्त हुआ है, वो चाहे धूमिल हो, मुक्तिबोध हो, निराला हो, क्रोध एक स्थायी अभिव्यक्ति रही है। जहाँ भी अपमान होगा, जहाँ भी अन्याय होगा, वहाँ क्रोध का होना बहुत स्वाभाविक है। लेकिन आ, मैं इन कविताओं को देखते हुए यह देख रहा था कि यह दरअसल उन लोगों पर रहम भी है जिन्होंने यह दुनिया बना दी है। ऐसी दुनिया जिन जिनके जिसके चलते क्रोध पैदा होता है। जैसे हमारा प्यार इस कविता को देखिए, बहुत छोटी सी कविता है, निन्यानवे नंबर।
जी, मैंने भी वही पन्ना खोल रखा था। जी, प्लीज।
जी, तो आप ये देखेंगे कि ये कितनी संभली हुई भाषा है और दरअसल एक तरह से वे वे तरस खाती हुई भाषा है कि तुम ऐसे हो, जिन्होंने नदी को नहीं समझा वे एक दिन प्यासे रह जाएँगे, जिन्होंने चिड़ियों को नहीं जाना वे एक दिन बेसुरे हो जाएँगे, जो पेड़ों की बात नहीं सुनते वे एक दिन नंगे हो जाएँगे, और जो तुमसे प्यार करते हैं वे लड़ेंगे इन सारी चीजों के लिए। तो यह जो क्रोध है या संघर्ष है, वह उसके पीछे एक दुख भी है कि यह जो पूरा अत्याचार है वह उन लोगों का पैदा किया हुआ है जो नदी को नहीं जानते हैं, जो चिड़ियों को नहीं जानते हैं और जो पेड़ों की बात नहीं सुनते हैं। तो नुकसान उनका है बहुत बड़ा।
बिल्कुल। आ, एक कविता में मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, उन्होंने एस्थेटिक्स को जो प्रचलित कविता के सौंदर्य शास्त्र की बात करते हैं, उसको भी चुनौती दी है। तो इस इनकी कविताओं के सौंदर्य शास्त्र को आप किस तरह से बखान करेंगे?
ठीक है, देखिए ये और, और जिस एस्थेटिक्स की बात कर रहे थे वो है इतिहास के रास्ते का सूरज।
जी।
उस कविता के पहले हिस्से में वह बात है। और अपने अहंग का झंडा लेकर चलने वाले लोग पगडंडियों पर नहीं चलते, वे अपने इतिहास की लकीर पर चलते हैं। वे किलों, दरबारों, दस्तावेजों और पांडुलिपियों पर चलते हैं। वे गौरव और वैभव की कुंद हो चुकी रेती से अपना अपनी कविता की भाषा चमकाते हैं और उनका एस्थेटिक भी उससे अलग नहीं होता है। आप संभवतः इसी कविता की बात कर रहे थे।
बिल्कुल।
तो भाषा आप कैसे गढ़ेंगे इतिहास के रास्ते का सूरज में उस एस्थेटिक्स के साथ एक हिंसा को जोड़ा गया है। वह एस्थेटिक्स क्यों पैदा होती है और क्यों आपको उसके खिलाफ एक एस्थेटिक्स खड़ी करनी है? पगडंडियों पर छोड़ दी गई, क्योंकि वे पगडंडी पर नहीं चलते, उनका अहंकार है कि वो इतिहास की लकीर पे चलते हैं। वो किलों, दरबारों की बात करते हैं, पांडुलिपियों पर चलते हैं। तो मौखिक अक्सर भाषा की परिभाषा करते हुए मैंने अपनी कक्षा में सुना है छात्रों को कहते हुए, उनका दोष नहीं है, हमारा दोष है, जिसमें वह कहते हैं कि लिखित साहित्य होना चाहिए। तो यह जो लिखित का अहंकार है, दस्तावेजीकरण का अहंकार है, उसके सामने पगडंडी है जिस पर लोग चलते हैं। और इस कविता का आखिरी हिस्सा है, पगडंडियों पर छोड़ दी गई इन बातों को कौन कहेगा? कौन कहेगा किसी बौद्धिक के कॉलर पर लगे मक्खी के धब्बे को इतिहास की हिंसा का खून, सिवाय एक कवि के जो खुद पगडंडियों का वंशज हो।
वाह!
जी।
बहुत खूबसूरत कविता है।
जी।
मैं एक कविता की तरफ आपका ध्यान खींचना चाहता हूँ। ये भीमा कोरेगांव इतिहास कविता है। ताकतवर को हराया जा सकता है और कमजोर भी ताकतवर हो सकता है, इतिहास ही बताता है यह। जिन्होंने इतिहास रचा वे सब केवल शासक नहीं थे, शासन करने वालों को आंख दिखाकर चलने वालों ने इतिहास में रचा है अपना पक्ष। जो अपना पक्ष रखेंगे वही शहीद होंगे। उनका ही इतिहास बताएगा यह कि ताकतवर भी भयभीत होता है और ताकतवर को भी हराया जा सकता है।
हम्म, और उसके साथ
भीमा कोरेगांव की और एक दो कविताएं हैं इसमें। जी।
हाँ, तीन कविताएं हैं भीमा कोरेगांव।
जी।
जैसे बिल्कुल अपने समय की वो कविता लिख रहे हैं, लेकिन जैसा मैंने कहा वो समय को पार भी कर जाएंगी।
अब जैसे इस कविता को आप देख लीजिए, अल्पसंख्यक। अभी आपने कहा कि कौन सामने होगा और ये कहते हैं कि दरअसल अल्पसंख्यक कौन होगा। आ, उनकी संख्या कम होती जाएगी, वे आस्था और भक्ति के जबड़े पर तिनकों की तरह होंगे, तक तर्क की कब्र पर उन्हें चबाया जाएगा, अपनी भाषा में बोलना उनके लिए अपराध होगा, क्रूरता और हिंसा के सामने वे अल्पसंख्यक होंगे। अल्पसंख्यक होना आदिवासी होना नहीं होगा, अल्पसंख्यक होना मुसलमान होना नहीं होगा, अल्पसंख्यक होना हिंदू होना नहीं होगा। जो सच को सच की तरह बोलेंगे वे अल्पसंख्यक होंगे, जो सवाल करने वाले होंगे वे अल्पसंख्यक होंगे। तो यह इसको देख के इस इसका पूरा एहसास होता है कि कवि बिल्कुल बंधा हुआ नहीं है अपने समय से, और कवि में कोई अपने आप को लेकर छूट मांगने की प्रवृत्ति नहीं है, और वह सिर्फ इस रूप में दावा नहीं कर रहा है कि वह एक आदिवासी स्वर है।
जी।
आदिवासी है, आदिवासी स्वर मानवीय स्वर को और समृद्ध करता है, और उसके अभाव में, यानी अब तक जो जिन्होंने उसको नहीं सुना, उनके कान कुछ अधूरे थे। यह अनुज लुगुन कविताएं बतलाती हैं।
बिल्कुल। जी, बहुत बहुत शुक्रिया अपूर्वानंद जी, ये बहुत शानदार कविता संग्रह है और मुझे लगता है कि हर दर्शक को ये कविता संग्रह जरूर पढ़ना चाहिए, इन कविताओं को जरूर पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये बहुत सारी नई चीजें आपके लिए लेकर आती हैं और नए अंदाज में लेकर आती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद।
आप सिर्फ ये आ, ये कहना चाहूंगा कि खासकर एक जिस कविता पर मेरा ध्यान गया वह मेरे गांव में सीआरपीएफ कैंप लग गया है, जिस
जी। जी जी जी।
वे कहते हैं कि एक चाचा, एक ताऊ नक्सली हो गए, एक चाचा पुलिस अधिकारी हो गए, आ, लेकिन रिश्ता नहीं बिगड़ा। लेकिन गांव में जो सीआरपीएफ कैंप लग गया उसके चलते सब कुछ बदल गया। गांव में सीआरपीएफ कैंप लग गया है, ये सामान्य कथन नहीं है, यह हमारे गणतंत्र का विशिष्ट कथन है। आ, मेरे ताऊ जी किसान थे, मेरे चाचा भी किसान के बेटे हैं और मैं भी ऐसे ही कई किसानी कंधों के जवान होंगे सीआरपीएफ कैंप में भी। और मुझे इसी बात पर गुस्सा आता है कि जब गांव से हमारी बेदखली होगी तो हम किसान नहीं रह जाएंगे और कैंप के जवान भी आदेश का पालन करते हुए किसान के बेटे नहीं रह जाएंगे।
बिल्कुल।
Satya Hindi का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।